Hello everyone, welcome back to my channel PHD Guruji. This is Rahul Mamgai once again. आज की जो वीडियो है वो 11th क्लास के लिए है और इसमें अध्याय दो आ, कुछ टॉपिक रह गए थे। तो आज का जो पहला टॉपिक है वो है पैरालंपिक खेल। पैरालंपिक खेल गेम क्या हैं उनके बारे में बात करते हैं। विकलांग व्यक्तियों का खेलों में भाग लेना कोई नई बात नहीं है, यह तो पिछले सौ सालों से चला आ रहा है। वर्ष 1988 में बर्लिन जर्मनी में बहरे लोगों के लिए पहले स्पोर्ट्स क्लब की स्थापना की गई थी। विकलांग खिलाड़ियों ने ओलंपिक खेलों में पैरालंपिक अभियान शुरू होने से पूर्व ही भाग लेना शुरू कर दिया था। जो विकलांग व्यक्ति थे, जो डिसेबल्ड थे, उन्होंने ओलंपिक खेलों में तभी प्रतिभाग शुरू कर दिया था जब तक कि पैरालंपिक गेम्स आए भी नहीं थे, इंट्रोड्यूस नहीं हुए थे। ऐसा करने वाले प्रथम खिलाड़ी German American gymnast George Eyser थे, जिसने 1904 ओलंपिक खेलों में भाग लिया था। इनका एक पैर कृत्रिम था, आर्टिफिशियल लेग के साथ इन्होंने ये इंट्रोड्यूस हुए थे 1904 ओलंपिक में। हंगरी के करोली टकास ने 1948, 1948, 1952 के ग्रीष्म ओलंपिक समर ओलंपिक गेम्स में निशाने निशानेबाजी जो शूटिंग होती है, तीरंदाजी होती है, प्रतियोगिता में भाग लिया था, जिसकी दाईं बाजू कटी हुई थी, इसलिए उसने बाईं बाजू से निशाना लगाया था। पोलियो से ग्रसित खिलाड़ी लीज हार्टेल ने घुड़सवारी की प्रतियोगिता में रजत पदक हासिल किया। हालांकि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद विकलांग द्वारा विकलांगों द्वारा बड़े पैमाने पर खेलों में भाग लिया जाने लगा। उस समय इस प्रकार के खेलों का उद्देश्य द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान बड़ी संख्या में विकलांग हुए सिपाहियों और आम नागरिकों को शारीरिक रूप से स्वस्थ रखना होता था। बेसिकली जो कॉन्सेप्ट आया है पैरालंपिक गेम्स का, वो 1948 के बाद में जब बहुत द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जब बहुत ज़्यादा वहाँ पे इंजर्ड हो गए थे लोग या सिपाही, तो उनको कैसे रिहैब किया जाए, कैसे उनको फिर से सुचारू रूप से अपने जो शरीर है उसको चलाने के लिए कुछ खेलों का आयोजन किया गया। उसके तौर पर ही जो पैरालंपिक गेम्स थे वो कॉन्सेप्ट सामने आया है। अब बात करते हैं यहाँ पे वर्ष 1944 में ब्रिटिश सरकार के आग्रह पर डॉक्टर लुडविग गटमैन ने ब्रिटेन में रीढ़ की चोट के उपचार के लिए पहले अस्पताल अस्पताल की शुरुआत की। फिर समय के साथ साथ इस प्रकार की चोटों से ग्रस्त व्यक्तियों को चोटों से उबरने के लिए प्रयोग किए जाने वाले विभिन्न खेलों ने धीरे धीरे मनोरंजक खेलों का और फिर समय के साथ प्रतिद्वंदी खेलों का रूप ले लिया। स्टार्टिंग में आपने कभी भी देखा होगा कि हम अगर छोटे से एक छत पे भी खेलते हैं तो पहले वो मनोरंजन के तौर पर होता है, धीरे धीरे उसमें प्रतिस्पर्धा आने लगती है और फिर वो बड़े पैमाने पर खेला जाता है। पैरालंपिक शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा के शब्द पैरा से हुई है, जिसका अर्थ होता है समरूप, मतलब उसके समान। अर्थात पैरालंपिक खेलों को ओलंपिक खेलों के समरूप ही माना गया है, उसके समान ही माना गया है। यह शब्द ओलंपिक तथा पैरालंपिक आंदोलनों की समरूपता को भी दर्शाता है।
29 जुलाई 1948 को लंदन ओलंपिक खेलों की शुरुआत के दिन डॉक्टर गटमैन, जिन्हें पैरालंपिक खेलों का जनक भी कहा जाता है, फादर ऑफ पैरालंपिक गेम्स कौन है? Ludwig Guttmann, doctor Ludwig Guttmann. तो ये क्वेश्चन आपके पास में आ सकता है ऑब्जेक्टिव टाइप में। ने पहली इन्होंने माना जाता है ने पहली बार व्हील चेयर एथलीट्स के लिए प्रतिस्पर्धा का आयोजन किया था, जिसे उन्होंने स्टोक मैंडविले खेलों के नाम से संबोधित किया। यह खेल पैरालंपिक खेलों के इतिहास में मील का पत्थर सिद्ध हुआ। इन खेलों में कुल 16 विकलांग खिलाड़ियों ने, जिनमें महिलाएं भी शामिल थी, तीरंदाजी प्रतिस्पर्धा में भाग लिया। उन्नीस सौ बावन में इन खेलों का फिर से आयोजन किया गया, जिनमें हॉलैंड के पूर्व सैनिकों ने भी भाग लिया। इसी साल से इस खेल प्रतियोगिता का नाम बदलकर अंतर्राष्ट्रीय स्टोक मैंडविले खेल कर दिया गया। यही खेल आगे चलकर वर्ष 1960 में आयोजित प्रथम पैरालंपिक खेलों के नाम से प्रसिद्ध हुआ। प्रथम खेल खेलों में कुल 23 देशों ने 400 विकलांग खिलाड़ियों ने भाग तेईस देशों के 400 विकलांग खिलाड़ियों ने भाग लिया। तब से यह खेल हर चार वर्ष के अंतराल पर नियमित रूप से आयोजित किए जाते हैं। वर्ष 1976 में कनाडा के टोरंटो शहर में आयोजित एक बैठक में विभिन्न प्रकार के शारीरिक विषमताओं से ग्रस्त कई समूहों ने एक संगठित समूह बनाकर बनाने का निर्णय लिया। इस दौरान विकलांग खिलाड़ियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेल प्रतियोगिताएं आयोजित करने का निर्णय लिया गया। इसी वर्ष पैरालंपिक खेलों के इतिहास में पहली बार शीत क्या शीतकालीन जो ओलंपिक होते हैं, शीत खेल का आयोजन स्वीडन में किया गया। तो पहले समर ओलंपिक में इंट्रोड्यूस हुआ पैरालंपिक गेम्स जो थे, और उसके बाद इन इनको शीतकालीन ओलंपिक भी करवाने आयोजित किए गए, जो कि पहले हुए थे स्वीडन में। पैरालंपिक आंदोलन को और व्यवस्थित रूप से चलाने के लिए 22 सितंबर 1989 को जर्मनी के अंतर्राष्ट्रीय पैरालंपिक संघ की स्थापना की गई। ये क्वेश्चन भी आपके पास में आ सकता है कि पैरालंपिक जो अंतर्राष्ट्रीय पैरालंपिक संघ है उसकी स्थापना कब की गई। वर्ष 1988 में सियोल कोरिया में आयोजित ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक खेलों तथा उन्नीस सौ बयानवे में फ्रांस में आयोजित शीतकालीन पैरालंपिक खेलों का आयोजन उन्हीं शहरों एवं स्थानों पर किया जाता है जहां पर ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जाता है। ऐसा अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ तथा अंतर्राष्ट्रीय पैरालंपिक संघ के बीच हुए करार के चलते संभव हो पाया। दोनों समितियों के इस कदम से पैरालंपिक खेलों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बहुत ख्याति प्राप्त हुई। It means जहाँ पे भी पैरा जहाँ पे भी ओलंपिक गेम्स होंगे, समर ओलंपिक गेम्स होंगे, वहीं पे समर पैरालंपिक गेम्स होंगे, और जहाँ पर शीतकालीन ओलंपिक खेल होंगे वहीं पर पैरालंपिक शीतकालीन खेल होंगे। तो इसमें आगे चलते हैं। पैरालंपिक आंदोलन का मुख्य उद्देश्य स्पिरिट इन मोशन है। लाल, नीला तथा और हरा रंग जो लगभग सभी देशों के झंडे में मुख्य रूप से होता है, उन्हें पैरालंपिक खेलों के प्रतीक चिन्ह के रूप में अपनाया गया है। झंडे के रंगों की आकृति जो बनावट को एक्यूटो अर्थात I move कहते हैं। यह नाम रंगों की अर्धचंद्राकार की विषम बनावट के रूप में होने के कारण विशेष रूप से पैरालंपिक अभियान के लिए दिया गया है। तीन एगिटोस मिलकर एक केंद्रीय बिंदु बनाते हैं, जो इस बात का प्रतीक है कि खिलाड़ी पृथ्वी के हर कोने में, कोने से आकर यहाँ एकत्रित होते हैं। तो पैरालंपिक खेलों का उद्घाटन समारोह कहता, कैसा होता है? Opening ceremony of Paralympic games. Paralympic खेलों की शुरुआत मेजबान देश के ध्वजारोहण तथा उस देश के राष्ट्रीय गान के साथ आ, इस, आ, की, आ, के साथ की जाती है। इसके बाद विभिन्न देशों से आए प्रतिभागी अपने अपने राष्ट्र के समूह में एक एक करके मार्च पास करते हुए स्टेडियम में प्रवेश करते हैं। मेजबान देश के खिलाड़ी सबसे आखिर में स्टेडियम में प्रवेश करते हैं। सभी खिलाड़ियों एवं अधिकारियों के प्रवेश के बाद मेजबान देश द्वारा संगीत, नृत्य एवं जो गाने होते हैं द्वारा अपने देश की संस्कृति की झलक प्रस्तुत की प्रस्तुत की जाती है। इस सांस्कृतिक कार्यक्रम के अंत में पैरालंपिक मशाल को स्टेडियम में लाकर पैरालंपिक ज्योति को प्रज्वलित किया जाता है। लगभग लगभग सेम है जैसे ओलंपिक्स होते हैं वैसे ही इनकी शुरुआत होती है। पैरालंपिक खेलों का समापन समारोह, closing ceremony of Paralympic games. सभी पैरालंपिक खेल इवेंट इवेंट्स के अंत में समापन समारोह का समारोह का आयोजन किया जाता है। समापन समारोह में सभी प्रतिभागी देशों के ध्वजवाहक खिलाड़ियों, खिलाड़ी एवं खिलाड़ी एक साथ स्टेडियम में प्रवेश करते हैं। इनके पीछे सभी प्रतिभागी देशों के खिलाड़ी बिना किसी भेदभाव के साथ स्टेडियम में प्रवेश करते हैं। इसके बाद पैरालंपिक ध्वज को उतारा जाता है और पैरालंपिक ज्योति को बुझाकर पैरालंपिक खेलों की जो समापन की समापन होता है उसको क्या किया जाता है, आधिकारिक घोषणा की जाती है। अंतर्राष्ट्रीय पैरालंपिक समिति, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। यह पैरालंपिक खेलों को नियंत्रित करने वाली राष्ट्रीय संस्था है, अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, सॉरी, इंटरनेशनल जो एक बॉडी है वो है जो कि पैरालंपिक खेलों को नियंत्रित करती है, जो ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन खेलों, पैरालंपिक खेलों का आयोजन करती है। यह नौ खेलों के लिए विश्व चैंपियनशिप व अन्य प्रतियोगिताओं का पर्यवेक्षण व समन्वय करती है। इस समिति का मुख्य उद्देश्य पैरालंपिक एथलीट्स को खेलों में श्रेष्ठता की प्राप्ति के योग्य बनाना तथा विश्व को प्रेरित एवं उत्तेजित करना है। 22 सितंबर 1989 को स्थापित की गई इस समिति का मुख्यालय वॉन जर्मनी में है। इसका मुख्य लक्ष्य किसी भी रूप से अशक्त, असमर्थ या अविकसित लोगों के लिए पर्याप्त खेल अवसरों अवसरों को विकसित करना है। विशेष ओलंपिक क्या है, स्पेशल ओलंपिक क्या है? देखिए यहाँ पे थोड़ा सा जो लोगो है वो देख लेते हैं यहाँ पे कि किस प्रकार से ये लोगो है इंटरनेशनल पैरालंपिक कमेटी का प्रतीक चिन्ह है। उसके बाद में बात करते हैं स्पेशल ओलंपिक। अब पैरालंपिक गेम्स और स्पेशल ओलंपिक गेम्स में क्या डिफरेंसेस हैं मैं आपको बता दूं। पैरालंपिक खेल जो हैं वो हैं विकलांगों के लिए जो डिसेबल्ड हैं, और जो स्पेशल ओलंपिक होते हैं जो कि मेंटल रिटार्ड होते हैं वो ये खेल उनके लिए आयोजित किए जाते हैं। तो विशेष ओलंपिक की शुरुआत बौद्धिक रूप से अक्षम जो वयस्कों व बच्चों के लिए साल भर ओलंपिक की तर्ज पर खेल प्रतियोगिताएँ आयोजित करना तथा प्रशिक्षण प्रदान करने के उद्देश्य से की गई थी, ताकि इस प्रकार के बच्चों एवं वयस्कों को शारीरिक पुष्टि के लिए प्रेरित किया जा सके। इन कार्यक्रमों के कारण ऐसे लोगों को अपने साहस, खुशी, योग्यताओं का प्रदर्शन का अवसर करने का जो योग्यताएँ हैं, प्रदर्शन करने का अवसर प्राप्त होता है, जो कि उनके सर्वांगीण विकास के लिए अति आवश्यक है। इस कार्यक्रम का एक अन्य उद्देश्य बौद्धिक रूप से अक्षम लोगों को समाज की मुख्य धारा में शामिल करने का भी होता है। तो स्पेशल ओलंपिक का आप देख सकते हैं क्या लोगो है यहाँ पर। विशेष ओलंपिक विश्व स्तरीय खेल आंदोलन है जो खेल की परिवर्तन भारी शक्ति व आनंद के माध्यम से दुनिया भर में हर दिन मानवीय भावनाओं को उजागर करता है। विशेष ओलंपिक सभी लोगों को स्वीकृति और समावेश को बढ़ावा देकर एक बेहतर दुनिया बनाने का प्रयास कर रहा है। विश्व में बौद्धिक अक्षम अक्षमता वाले लोग काफ़ी बड़ी संख्या में हैं तथा विशेष ओलंपिक का लक्ष्य उनमें से हर एक तक पहुंचना है। स्पेशल ओलंपिक की शुरुआत संयुक्त राज्य अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति कैनेडी की बहन यूनिस कैनेडी ने कैनेडी साइबर के द्वारा की गई। पहला अंतर्राष्ट्रीय विशेष ओलंपिक जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ में शिकागो के सोल्जर फील्ड में आयोजित किया गया था। यह एक दिन का ग्रीष्मकालीन शिविर था। इसमें अमेरिका व कनाडा के 1000 खिलाड़ियों ने भाग लिया था, प्रतिभाग किया था। यूनिस कैनेडी साइबर का मानना था कि बराबर अवसरों व अनुभवों के साथ बौद्धिक रूप से असमर्थ लोग भी काफ़ी अधिक प्राप्त कर सकते हैं और यदि उनके बारे में सोचा जाए तो उनका मानना था कि बौद्धिक रूप से असमर्थ बच्चे भी विश्व एथलीट या खिलाड़ी बन सकते हैं तथा खेलों के द्वारा अपने संभावित वृद्धि व विकास को प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो यूनिस कैनेडी साइबर थी, उनका ये बहुत अच्छा कदम था कि जो मेंटल रिटार्ड बच्चे हैं, वयस्क हैं, उनके लिए भी कुछ खेल आयोजित किए किए जाएं ताकि वो भी शारीरिक रूप से हिष्ट पुष्ट रहें, स्वस्थ रहें। स्पेशल ओलंपिक का लक्ष्य क्या है? स्पेशल ओलंपिक का मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित है। बौद्धिक अक्षमता या असमर्थता वाले बच्चों बच्चों व वयस्कों के लिए खेल प्रतियोगिताएं व प्रशिक्षण का आयोजन करना, उनकी शारीरिक पुष्टि को विकसित करना, अपने हौसले का प्रदर्शन, खुशी का अनुभव, विशेष कौशलों के आदान प्रदान, अपने परिवारों व विशेष ओलंपिक समुदाय से मित्रता करने के निरंतर अवसर प्रदान करना। तो शपथ क्या है, ओथ क्या है? मुझे जीतने दो, लेकिन यदि मैं जीत नहीं सकता तो मुझे वीरता या बहादुरी के साथ प्रयास करने दो। तो बहुत अच्छी टैग लाइन है यहाँ पर जो स्पेशल ओलंपिक है उसके लिए। उसके बाद में बात करते हैं ओलंपिक प्रतीक, आदर्श, उद्देश्य व मूल्य क्या थे। एक बार फिर से इनको थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। ओलंपिक प्रतीक क्या है, ओलंपिक सिंबल क्या है? ओलंपिक प्रतीक पांच छल्लों अथवा वृत्तों का बना हुआ जो आपस में जुड़े होते हैं। ये आप डायग्राम में देख सकते हैं कि पांच छल्ले हैं यहाँ पे, ये डब्लू के आकार के हैं थोड़ा सा, और ये पांच महाद्वीपों को दर्शाते हैं जो कि अफ्रीका, अमेरिका, एशिया, ऑस्ट्रेलिया व यूरोप हैं पांच महाद्वीप।
अब इसके बाद में बात करते हैं कि ये आ, कुछ आ, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है, पहला छल्ला जो है नीला है, उसी के बाद दूसरा काला है, फिर ऊपर लाल है, पीला और हरा है। तो इसको आप बी बी रॉय के द्वारा आप आ, आ, वो कर सकते हैं, याद कर सकते हैं B B Roy ji. B B का मतलब B for blue, B for black, R for red, Y for yellow और जी फॉर ग्रीन। तो बी बी रॉय जी इसकी शॉर्ट ट्रिक है, ये आप याद कर सकते हैं इससे। अब यहाँ पे कुछ कलर हैं, जबकि इसका जो इसकी शुरुआत जो की थी, जो इसको इंट्रोड्यूस किया था वो पियरे डी कोबर्टिन साहब ने ही किया था, जो कि जो ओलंपिक के फादर माने जाते हैं, मॉडर्न ओलंपिक्स के फादर माने जाते हैं कोबर्टिन साहब, उन्होंने ही किया था। यहाँ पे एक बात निकल के आती है कि लाल छल्ला ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को, काला छल्ला अफ्रीका को, हरा छल्ला यूरोप को, पीला छल्ला एशिया को, नीला छल्ला अमेरिका को। लेकिन यहाँ पे एक बात आती है कि उन्होंने कोई भी कलर या को, कोई भी कलर किसी एक पर्टिकुलर महाद्वीप के लिए नहीं बनाया था, लेकिन फिर भी अभी ये कुछ मिसकंसेप्शंस हैं शायद, क्योंकि इसी प्रीमियर जो पब्लिकेशन की आप इंग्लिश की बुक आप देखेंगे तो उसमें इसमें कहीं ना कहीं ये है कि जो ये छल्ले हैं और इनके नाम जो नीला कलर है, जैसे कि यहाँ पे बताया गया कि अमेरिका के लिए है, ऐसा उन्होंने कुछ नहीं दिया था पियरे डी कोबर्टिन साहब ने। तो आगे बढ़ते हैं, फिर भी आप इन्हें याद कर लीजिएगा क्योंकि आपके एग्जाम में आ जाता है तो आप वहाँ पे कोई एक्सक्यूज़ नहीं दे पाएंगे, इसलिए आप याद कर लें तो ज़्यादा बेहतर है। ओलंपिक प्रतीक के ठीक नीचे ओलंपिक आदर्श छपा होता है, जिसमें तीन लैटिन वर्ड शामिल होते हैं, जिसका नाम है सिटियस, अल्टियस, फोर्टियस। तो इसकी बात हमने पहले भी की थी। सिटियस का मतलब है फास्टेस्ट, अल्टियस का मतलब है हायर एंड फोर्टियस का मतलब है स्ट्रॉन्गर, अधिक तेज, अधिक ऊंचा, अधिक शक्तिशाली। इन शब्दों का शाब्दिक अर्थ एथलेटिक्स के लक्ष्यों पहले से तेज दौड़ना, अधिक ऊंचा कूदना और अधिक दूर तक फेंकना क्या करता है, प्रतिनिधित्व करता है। ओलंपिक आदर्श क्या है, आइडियल्स क्या है? ओलंपिक में सबसे आवश्यक बात जीत प्राप्त करना नहीं अपितु भाग लेना है, विजय की कामना ही नहीं बल्कि अच्छी तरह द्वंद्व करना है या प्रतिस्पर्धा करना है या प्रतिभाग करना है। ओलंपिक के उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव ऑफ ओलंपिक्स क्या है? सभी देशों का शारीरिक शिक्षा तथा खेल प्रतियोगिताओं की ओर ध्यान आकर्षित करना, युवाओं के व्यक्तित्व, चरित्र और स्वास्थ्य का विकास करना, खिलाड़ियों में अच्छी आदतों का निर्माण करना ताकि वे खुशहाल तथा स्वस्थ जीवन बिता सकें, खिलाड़ियों में देशभक्ति और भाईचारे की भावना का विकसित विकास करना, अंतर्राष्ट्रीय मैत्री भावना व शांति का विकास करना, जाति, धर्म और नस्ल के आधार पर कोई भेदभाव न होने देना, खिलाड़ियों में यह विचार उत्पन्न करना कि खेल केवल समय गुजारने का साधन नहीं है और न ही भौतिक पदार्थ अर्जित करने की गतिविधि है।
नेक्स्ट आप बात करते हैं ओलंपिक आंदोलन द्वारा मूल्यों का विकास, development of values through Olympic movements. क्या क्या डेवलपमेंट हुए हैं और क्या क्या होने चाहिए, बात करते हैं। ओलंपिक आंदोलन के जनक पियरे डी कोबर्टिन खेलों के माध्यम से युवाओं को शिक्षित करके शांतिपूर्ण और बेहतर विश्वास विश्व का निर्माण करना चाहते थे। कोबर्टिन एक ऐसा अवसर उत्पन्न करना चाहते थे जिसमें खेल बिना किसी भेदभाव के खेले जा सकें। वो ओलंपिक खेलों के माध्यम से पूरे विश्व में मित्रता, एकजुटता और निष्पक्ष खेल की भावना फैलाना चाहते थे। ओलंपिक खेल आंदोलन का भी हमेशा से यही उद्देश्य रहा है। तो यहाँ पे क्या है, ओलंपिक आंदोलन के द्वारा निम्नलिखित मूल्यों को विकसित किया जा सकता है। फर्स्ट वन है मित्रता, फ्रेंडशिप। ओलंपिक खेल खेल ऐसे कई अवसर प्रदान करता है जिसके द्वारा न केवल प्रति प्रतियोगियों या प्रतिभागियों के बीच बल्कि राष्ट्रों के मध्य भी मैत्री विकसित होती है। ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाले खिलाड़ी विश्व के अलग अलग भागों से आते हैं, फिर भी वे एक दूसरे के साथ बहुत सी चीज़ें सीखते हैं। वे अक्सर एक दूसरे के मित्र बन जाते हैं और एकजुटता होती है, सॉलिडेरिटी होती है। ओलंपिक खेल विभिन्न राष्ट्रों के बीच भाईचारे व एकजुटता की भावना प्रदान करते हैं। यह प्रतियोगिताओं प्रतियोगियों में राष्ट्रों की तरह ही सामंजस्य पैदा करता है। निष्पक्ष खेल, फेयर प्ले, अनबायस प्ले, ईमानदारी के गुण को बढ़ावा देना इन खेलों के आयोजन का एक प्रमुख उद्देश्य रहा है। ओलंपिक खेल निष्पक्षतापूर्ण खेलों के अवसरों को बढ़ाते हैं। निष्पक्षता से तात्पर्य यह है कि प्रत्येक खिलाड़ी तथा टीम के साथ न्याय होना चाहिए, किसी के साथ भी इनजस्टिस नहीं होना चाहिए, किसी टीम की तरफ किसी प्रकार का झुकाव नहीं होना चाहिए। प्रत्येक टीम व नियमों व विनियमों को निष्पक्ष रूप से लागू किया जाना चाहिए। भेदभाव रहित, फ्री फ्रॉम डिस्क्रिमिनेशन, डिस्क्रिमिनेशन जैसे कि देखने को मिलता है समाज में, उससे ये फ्री होना चाहिए, उससे रहित होना चाहिए। आधुनिक ओलंपिक खेलों के उद्देश्य में भी यह कहा गया है कि जाति, नस्ल व धर्म के आधार पर किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होगा। ओलंपिक खेल भेदभाव से मुक्त के गुण को बढ़ावा देते हैं, क्योंकि इस प्रकार की प्रतियोगिताओं में अलग अलग देशों, संस्कृतियों, धर्मों तथा जातियों से संबंध रखने वाले एथलीट भाग लेते हैं तथा उनके साथ किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाता है। वास्तव में यहाँ एकत्र खिलाड़ी अपने व्यक्तित्व भेद भूल जाते हैं तथा ओलंपिक मूल्यों को बढ़ावा देने में सहयोग करते हैं। हालांकि यह दुखद है कि ओलंपिक खेलों में कुछ देश इसलिए भाग लेते हैं ताकि वे यह सिद्ध कर सकें कि वे सबसे ऊपर हैं और दूसरे देशों की अपेक्षा क्या है, बहुत आगे हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। इसका कब गठित हुई थी। ओलंपिक खेलों को पुनर्जीवित करने के उद्देश्य से 23 जून अठारह सौ चौरानबे ईस्वी को पियरे डी कोबर्टिन के द्वारा ओलंपिक अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ की स्थापना की गई। तेईस जून अठारह सौ चौरानबे को ओलंपिक जो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ था उसकी स्थापना की गई थी और जो पहले मॉडर्न ओलंपिक गेम हुए थे वो इसके दो साल बाद हुए थे अठारह सौ छियानवे में। तो आप ये याद रख सकते हैं, अठारह सौ चौरानबे और अठारह सौ छियानबे।
इस संघ का मुख्य उद्देश्य ओलंपिक आंदोलन का विस्तार तथा आधुनिक ओलंपिक खेलों का आयोजन करना था। आज अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की आधुनिक ओलंपिक खेलों की गवर्निंग बॉडी है, सबसे अपेक्स बॉडी है आईओसी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ का मुख्यालय लौशाने स्विट्जरलैंड में है। इस समिति में 105 सक्रिय सदस्य तथा 22 ऑनररी सदस्य होते हैं, मानद सदस्य होते हैं। गवर्निंग काउंसलिंग काउंसिल क्या है इसका? अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ में विभिन्न देशों के सदस्य शामिल होते हैं। वर्तमान में इसके पंद्रह सदस्य हैं, जिनमें एक अध्यक्ष, चार उपाध्यक्ष तथा दस कार्यकारी सदस्य होते हैं। तो प्रेसिडेंट की बात करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ के प्रधान का निर्वाचन संघ के सदस्यों द्वारा किया जाता है। प्रधान का निर्वाचन आठ वर्ष, फोर प्लस फोर वर्ष की अवधि तक के लिए किया जाता है। इस अवधि को केवल एक बार चार साल के लिए बढ़ाया जाता है। उपाध्यक्ष क्या है? वाइस प्रेसिडेंट अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ में चार उप प्रधान होते हैं। ये संघ के सदस्यों द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। इनका निर्वाचन चार वर्ष की अवधि के लिए किया जाता है। जो प्रेसिडेंट होगा वो आठ वर्ष के लिए और जो वाइस प्रेसिडेंट होगा वो चार वर्ष के लिए। कार्यकारी बोर्ड क्या है? अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ के कार्यकारी बोर्ड का चुनाव संघ के विभिन्न सदस्य देशों द्वारा गुप्त मतदान के आधार पर किया जाता है। कार्यकारी बोर्ड अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ की स्थापना तथा इसके कार्यों के प्रबंध, प्रबंधन के लिए उत्तरदायी होता है। महासचिव, आईओसी के महासचिव का चयन कार्यकारी बोर्ड के सदस्यों द्वारा किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ के मुख्य कार्य क्या हैं, फंक्शंस क्या हैं, उसको देख लेते हैं। ओलंपिक खेलों के आयोजन स्थल का निर्णय लेना, जो कि कहाँ होने वाले हैं, कहाँ होंगे अगले गेम, उसके बारे में निर्णय लेना। प्रतियोगित प्रतियोगिताओं के लिए मौलिक नियमों का निर्धारण भी समिति के द्वारा किया जाता है। खेलों में नैतिकता के साथ साथ खेलों के माध्यम से युवाओं को शिक्षा प्रदान करने में सहायता तथा प्रोत्साहित करना, ओलंपिक आंदोलन को प्रभावित करने वाले किसी भी प्रकार के भेदभाव या पक्षपात के विरुद्ध कार्यवाही करना, खेलों के सभी स्तरों पर महिलाओं को आगे बढ़ाने में उनकी सहायता तथा प्रोत्साहन देना, डोपिंग के विरुद्ध संघर्ष करना, खेलों के विकास को प्रोत्साहित करना, खिलाड़ियों द्वारा खेलों का राजनीतिकरण तथा व्यापारिक शोषण न होने देना। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ के प्रत्येक चार वर्ष की अवधि के पश्चात ग्रीष्मकालीन तथा शीतकालीन आधुनिक ओलंपिक खेल तथा युवा ओलंपिक खेलों का आयोजन करता है। भारतीय ओलंपिक संघ के बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना सन 1927 में हुई थी। सर दोराबजी टाटा इसके संस्थापक प्रधान व डॉक्टर नोहरेन इसके महासचिव बने। सर दोराबजी टाटा भारत में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ के प्रथम सदस्य भी निर्वाचित हुए थे। भारतीय ओलंपिक संघ के पदाधिकारियों का चुनाव प्रत्येक चार वर्ष के उपरांत होता है। भारतीय ओलंपिक संघ में एक प्रधान, नौ प्रधान, छह सह सचिव, एक महासचिव तथा एक मानद कोषाध्यक्ष होता है। इनके अतिरिक्त राज्य ओलंपिक संघों के प्रतिनिधि तथा खेल राष्ट्रीय खेल संघों के बारह प्रतिनिधि शामिल होते हैं। भारतीय ओलंपिक संघ के मुख्य कार्य क्या हैं? देश में खेलों का विकास तथा ओलंपिक आंदोलन को बढ़ावा देना, अंतर्राष्ट्रीय तथा भारतीय ओलंपिक संघ के नियमों का विनियमों को लागू करना, देश में ओलंपिक से संबंधित सभी विषयों पर अपना नियंत्रण रखना, देश के युवाओं की शारीरिक, नैतिक और सांस्कृतिक शिक्षा को प्रोत्साहित करना तथा बढ़ावा देना, ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाली भारतीय टीम के खर्च वहन हेतु राष्ट्रीय संघ से वित्तीय सहायता लेना, यदि कोई खेल संघ अशिष्ट व्यवहार करता तो उसके विरुद्ध कार्यवाही करना, राष्ट्रीय खेल संगठनों की सहायता से उन टीमों के चयन पर नियंत्रण रखना तथा खेल प्रशिक्षण देना जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी भारत का प्रतिनिधित्व करती हों। तो इस पूरे चैप्टर में इतना ही था। आप अच्छे से चैप्टर पढ़ें 11th क्लास के बच्चे। Thank you so much. Like करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।